जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सितंबर माह के धनु राशिफल, मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि के राशिफल के बारे में। इस महीने आपका पारिवारिक जीवन, आर्थिक जीवन, करियर, प्रेम संबंध, पारिवारिक जीवन और शिक्षा के क्षेत्र में ये महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है, साथ ही आपके लिए बताएंगे एक कारगर उपाय जो आपके सभी कार्यों में उपलब्धि आपको दिला सकता है। तो वीडियो को अंत तक देखें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को दबा दें ताकि हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो सबसे पहले बात करते हैं हम धनु राशि के बारे में। धनु राशि वाले जातकों के लिए सितंबर का महीना कैसा रहेगा? दोस्तों, इस महीने चार ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, सूर्य, मंगल, बुध और शुक्र। वहीं इस महीने शनि भी मार्गी हो रहे हैं, जिनका प्रभाव सभी राशि वाले जातकों पर देखने को मिलेगा। धनु राशि की यदि बात करें तो धनु राशि वाले अपने विचारों को अमल करने वाले होते हैं। इनमें समय और परिस्थिति को देखते हुए कार्य करने की प्रणाली होती है, इसलिए इनके अंदर समय के अनुसार अच्छा लाभ प्राप्त करने की भी संभावना होती है। यदि इस महीने की बात करें तो इस महीने आप किसी कार्य व्यवसाय से जुड़े हैं तो आपको खुद को विश्वास में लेकर ही किसी भी कार्य को पूरा करना होगा, तभी आपको अच्छा लाभ प्राप्त हो सकता है। धन धान्य, अचल संपत्ति का योग तो आपके लिए बहुत अच्छा बना हुआ है। इस महीने आपके द्वारा किए गए प्रयासों से अच्छी सफलता आपको प्राप्त हो सकती है। बस खुद पर विश्वास रखें और अपने कार्य को करते रहें। यदि आप किसी अचल संपत्ति प्राप्त करने के लिए प्रयास कर रहे हैं तो आपको इस माह में कुछ लाभ जरूर मिलेगा, जिसे देखकर आप बेहद प्रसन्न होंगे। आपके सगे संबंधियों, परिवार वालों के साथ आपके संबंध अच्छे होंगे। लेकिन दाम्पत्य जीवन को लेकर शुरुआती दौर में तनावपूर्ण स्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं। आपके जीवन साथी के साथ आपके संपर्क खराब हो सकते हैं, तो यहाँ आपको सावधानी बरतनी होगी और ससुराल पक्ष से भी संबंध बिगड़ने की संभावना बनी हुई है। लेकिन बाहर की यात्रा का योग बहुत अच्छा आपके लिए बना हुआ है। यदि आप नौकरी करते हैं और तो इस महीने में पद पोजीशन आप प्राप्त कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा योग आपके लिए नौकरी करने वाले जातकों के लिए बना हुआ है। साथ ही आपको अपने मित्रों का सहयोग भी प्राप्त होगा। भूमि और वाहन का योग भी आपके लिए बना हुआ है। माता-पिता का संबंध आपके लिए अच्छा रहेगा। यदि आप राजनीति क्षेत्र से जुड़े हुए हैं तो राजनीतिक क्षेत्र में परेशानियां थोड़ी सी रह सकती हैं। राजनीतिक लाभ प्राप्त होने की संभावना इस महीने आपके लिए कम बनी हुई है, तो थोड़ा सा धैर्य बनाकर आपको इस महीने चलना ज़रूर होगा। इस महीने में भागदौड़ आपके लिए अधिक रहेगी, जिससे तनाव की स्थितियां पैदा हो सकती हैं। संतान पक्ष को लेकर स्थितियां आपके पक्ष में रहेंगी, अनुकूल रहेंगी। पढ़ाई लिखाई से संबंधित अच्छा लाभ प्राप्त होगा।
इस महीने में भाग्य आपका साथ देता हुआ दिख रहा है। कामकाज के क्षेत्रों में उन्नति होने के साथ साथ बाहर की यात्रा में भी आपको सफलता मिल सकती है। इस महीने में शत्रु पक्ष सामान्य स्थिति में रहेंगे। शारीरिक जो प्रक्रियाएं हैं वो इस समय कम रहेंगी। आर्थिक तौर पर भी आपको लफ्ज अवसर प्राप्त होंगे। कार्य व्यवसाय से जुड़ी गतिविधियां इस महीने में उत्तरार्ध में अच्छी रहेंगी। अपने आप पर भरोसा करते हुए किसी भी कार्य को करने का प्रयास करें ताकि आपको अच्छी कामयाबी प्राप्त हो सके। यदि किसी तरह का पारिवारिक विवाद चल रहा है तो उसे निपटाने का प्रयास करें। कुछ अचल संपत्ति प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। पैतृक संपत्ति भी आपको मिल सकती है। इस महीने में पाँच, छः, चौदह, पंद्रह, तेईस और चौबीस तारीख तनावपूर्ण स्थितियां उत्पन्न करने वाली साबित होगी। ऐसे में इन डेट्स में आपको सावधानी बरतनी है। किसी भी कार्य को करने का प्रयत्न करें तो सावधानी पूर्वक करें और मुमकिन हो तो इन दिनों में कोई भी महत्वपूर्ण कार्य आप ना करें। अब जानते हैं इस महीने के उपाय के बारे में। आप इस महीने गुरुवार का व्रत और पूजन कर सकते हैं या गुरुवार के दिन पीली चीज़ों का दान कर सकते हैं या फिर किसी गाय और ब्राह्मण की सेवा आप कर सकते हैं। जितना मुमकिन हो अपने गुरु का आशीर्वाद प्राप्त करें, जिससे ये महीना आपके लिए बहुत अधिक शुभ फल प्रदान देने वाला हो और जीवन में आने वाली कठिनाइयाँ आपकी दूर होती चली जाएं। तो दोस्तों ये था धनु राशिफल। अब हम बात करेंगे मकर राशि के बारे में। मकर राशि के लोगों के लिए सितंबर का महीना कैसा रहेगा? इस महीने में मानसिक अशांति और तनावपूर्ण स्थितियां बन सकती हैं। फाइनेंस से जुड़ी समस्याएं परेशान कर सकती हैं। इस समय के अनुसार सगे संबंधियों से सहयोग प्राप्त होने की संभावनाएं कम दिखाई दे रहे हैं, इसलिए इस महीने आपको कई प्रकार की परेशानियां महसूस आपको करने को मिलेंगी। जितना आप बाहर निकलने का प्रयास करेंगे उतनी ही आपकी परेशानियां बढ़ती हुई नजर आ सकती हैं। ऐसे में आपको स्थिरता और गंभीरता से प्रयास करना चाहिए। किसी भी कार्य को करने से पहले पूरी समझदारी रखनी चाहिए तथा आप अपने कार्य के प्रति पूरी जिम्मेदारी भी निभाएंगे। आपको अपनी जिम्मेदारी निभाने से अच्छा लगेगा और मेहनत करने से लाभ भी मिलेगा। बिना सोचे समझे स्थिति को सही से ना समझते हुए किसी भी कार्य को करने का प्रयास बिल्कुल ना करें। इस महीने सावधानी जरूर बरतनी है। धन अचल संपत्ति प्राप्ति के दृष्टि से स्थिति तनावपूर्ण हो सकती है। यदि आप नौकरी करते हैं तो पद पोजीशन प्राप्ति के लिए प्रयास करते रहें तो बेशक आपको अभी कुछ समय लग सकता है, लेकिन कामयाबी मिलने की संभावनाएं बिल्कुल हैं, क्योंकि गुरु वृश्चिक राशि में संचरण कर रहा है, जो पद पोजीशन के लिहाज से आपके लिए बेहतर स्थिति बना रहे हैं। इष्ट मित्रों का सहयोग मिलेगा। भूमि, वाहन इत्यादि की प्राप्ति में समस्याएं तो उत्पन्न होंगी, लेकिन बाद में आपको महीने के अंत तक सब कुछ ठीक हो जाएगा। राजनीतिक लाभ राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े जुड़े हुए हैं तो यहाँ भी आपको सावधानी बरतनी होगी, परेशानियाँ परेशान कर सकती हैं। इस समय आपको अपने घर परिवार के विरोध भी झेलना पड़ सकता है, लेकिन साहस रखें, उत्साह से अपनी कार्य को करते रहें, निराश बिल्कुल ना हो। संतान पक्ष को लेकर स्थितियाँ तनावपूर्ण रह सकती हैं, प्रेम प्रसंग में भी, मामले में भी परेशानियाँ रह सकती हैं। संतान प्राप्ति या संतान की पढ़ाई लिखाई इत्यादि में भी आपको कई तरह की परेशानियाँ दिख सकती हैं। माता पिता से संबंध अच्छे रहेंगे, माता पिता के स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखें। भाग्य की इस माह में आपके लिए सामान्य स्थिति रहेगी। करियर को लेकर भागदौड़ की स्थिति रह सकती है, तनाव की स्थिति जिस जिससे बन सकती है। आप किसी नए कार्य को करने का प्रयास करेंगे तो उसमें भी बाधाएं आएंगी, इसलिए इस महीने में किसी भी कार्य को शुरू करने के लिए अच्छा समय नहीं है, नुकसानदायक रह सकता है। इससे बचने के लिए सोची समझी रणनीति के तहत किसी भी कार्य को करने का प्रयत्न करें। इस महीने में बाहर की यात्राएं हो सकती हैं जो अच्छी रहेंगी। दाम्पत्य जीवन को लेकर स्थितियां बेहतर रहेंगी। ससुराल पक्ष से आपको सहयोग मिलेगा। आर्थिक लाभ के मामले में भी तनाव रह सकता है। लेन देन करने से आपको इस महीने जरूर बचना होगा। इस महीने में स्थितियों को सामान्य करने के लिए मेहनत करनी होगी। साथ ही इस महीने में आठ तारीख, नौ तारीख, सत्रह तारीख, अठारह तारीख, छब्बीस और सत्ताईस तारीख आपके लिए कष्टकारी तनावपूर्ण स्थितियां पैदा कर सकती हैं, इसलिए इन डेट्स में कोई शुभ कार्य ना करें, कोई नया कार्य शुरू ना करें। अब जानते हैं आपके लिए इस महीने के उपाय के बारे में। आप शनिवार के दिन काली चीज़ों का दान ज़रूर करें या शनिवार के दिन शाम को पीपल के पेड़ के नीचे एक तेल के तिल के तेल का दीपक जलाएं या फिर हनुमान चालीसा का पाठ करें, जिससे शनिदेव आप पर कृपा करें और आपके लिए इस महीने को कारगर बनाएं। तो ये था मकर राशिफल। अब हम बात करेंगे कुंभ राशि के लिए। कुंभ राशि के लोगों के लिए इस सितंबर के महीने में क्या खास होने वाला है। कुंभ राशि के जातक गंभीर प्रवृत्ति वाले व्यक्ति होते हैं जो अपने किसी भी कार्य को स्थिरता और गंभीरता पूर्वक करते हैं, जिससे आपको लाभ प्राप्ति होती है। यदि इस महीने की हम बात करें तो इस महीने आपको अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभावनाएं बन रही हैं। करियर की दृष्टि से ये महीना आपके लिए अच्छा रहेगा। यदि आप कार्य व्यवसाय से जुड़े हैं तो आपको अच्छा लाभ मिलेगा। कुछ नए लोगों से संबंध जोड़ने से आर्थिक लाभ के अच्छे अवसर आपको प्राप्त होंगे। इस महीने में आर्थिक स्थितियां बेहतर स्थिति में रहने वाली हैं, क्योंकि गुरु वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं, जो आर्थिक लाभ के लिए आपके लिए अच्छे और नए रास्ते निकालेंगे। भाग्य भी आपका इस महीने पूरा साथ देगा, क्योंकि शुक्र गुरु के साथ सिंह राशि में गोचर कर रहे हैं, तो भाग्य की उन्नति की दृष्टि से ये महीना अच्छा है। साहस और पराक्रम की दृष्टि से आपकी स्थितियां बेहतर बनती हुई दिखाई दे रही हैं। कार्य व्यवसाय से संबंधित हर तरह के क्षेत्र में अच्छा लाभ की प्राप्ति होगी। जिस कार्य क्षेत्र में आप जुड़े हुए हैं उसमें आपको लाभ मिलता हुआ दिख रहा है। ये ज़रूरी है कि कामकाज को लेकर इस महीने आपको कुछ यात्रा भी करनी पड़ सकती है, जिनसे आपको खर्चा भी होगा, परंतु समय के अनुसार लाभ प्राप्त होने की संभावनाएं भी अच्छी बनी हुई हैं।
बाहर की यात्रा से, बाहर से संबंधित कामकाज से आपको अपने क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी। आपके बाहर विदेश की यात्रा करने का भी योग आपके लिए इस महीने में बना हुआ है। ऐसे में यदि आप विदेश यात्रा करना चाहते हैं, विदेश से संबंधित कामकाज के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, तो आपको लाभ प्राप्त होने की प्रबल संभावनाएं हैं। इस महीने में दाम्पत्य जीवन को लेकर स्थितियां तनावपूर्ण रह सकती हैं तथा स्वास्थ्य से संबंधित चिंताएं भी रह सकती हैं। ऐसे में अपने जीवन साथी के साथ संबंध अच्छे बनाकर चलें, स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें और शत्रु पक्ष इस समय तनाव की स्थितियां पैदा कर सकता है, इसलिए शत्रुओं से भी सावधान रहें। किसी अनावश्यक विवाद से आपको बचने का प्रयास करना है। इस महीने में संतान पक्ष को लेकर कुछ चिंताओं से आपको मुक्ति मिल सकती है। संतान की पढ़ाई लिखाई या संतान से संबंधित परेशानियां भी दूर हो सकती हैं। यदि आप शिक्षा के क्षेत्र से संबंध रखते हैं, शिक्षा से संबंधित लाभ प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हैं तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। प्रेम संबंधों के मामले में भी स्थितियां बेहतर रहेंगी। वाहन, भूमि, भवन का सुख प्राप्त हो सकता है। सामाजिक मान सम्मान की दृष्टि से भी महीना बेहतर रहेगा। राजनीतिक लाभ प्राप्त होने के अच्छे अवसर बन रहे हैं। यदि आप राजनीतिक लाभ प्राप्त करना चाहते हैं तो ये संभव है। माता पिता से अच्छे संबंध बनेंगे, जिससे आपको माता पिता के सहयोग की प्राप्ति होगी। साहस और पराक्रम के साथ साथ पद पोजीशन की प्राप्ति होगी। इस महीने में धन, अचल संपत्ति के लिए स्थितियां बेहतर बनेंगी। सगे संबंधियों के साथ रिश्ते अच्छे होंगे। आपके द्वारा किए गए प्रयासों से अच्छी सफलता प्राप्त बनेगी। समझदारी से किए गए हर कार्य से आपको सफलता मिलेगी। इसके लिए अच्छा समय है। इस महीने में दो, नौ, दस, अठारह, उन्नीस तारीख आपके लिए तनावपूर्ण रह सकते हैं। इन महीने में आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अब बात करते हैं कुंभ राशि के लिए इस महीने के उपाय के बारे में। आप शनिवार के दिन मंदिर की सफाई की सामग्री दान कर सकते हैं, जैसे झाड़ू, पोछा, फिनाइल आदि आप दान जरूर करें। इसके अलावा आप स्वयं भी सफाई के कार्यों में लग सकते हैं तो और भी अधिक बेहतर होगा। शनिदेव से जुड़ी काली चीज़ों का भी दान आप कर सकते हैं, या फिर आप हनुमान चालीसा का पाठ भी प्रत्येक शनिवार या मंगलवार को आप कर सकते हैं, जिससे आपके आने वाली परेशानियों से आपको मुक्ति मिल सकती है। तो ये था कुंभ राशिफल। अब बात करते हैं मीन राशि के बारे में। मीन राशि के लोगों के लिए सितंबर का महीना कैसा रहेगा? मीन राशि वाले जातकों के लिए इस महीने की बात करें तो इस महीने में आपके मन के विचलित ज़्यादा रहने की से आपकी परेशानियां बढ़ सकती हैं। आप किसी ठोस निर्णय लेने में विलंब कर सकते हैं, जिसके कारण आपकी परेशानियां बढ़ने की उम्मीद है। आपको अपने आप पर भरोसा इस महीने कम रहेगा, दूसरों की बातों पर भरोसा आपको ज़्यादा रहेगा, इसलिए आपका काम खराब हो सकता है। तो ऐसे में आपको ये सब के बारे में सोचना होगा।
ऐसे में स्वयं से निर्णय लेने का प्रयास आपको करना है। किसी भी कार्य को जिम्मेदारी पूर्वक करें, जिम्मेदारियों से भागने का प्रयास बिल्कुल ना करें। साहर, साहस और उत्साह से किए गए कार्यों से अच्छा लाभ प्राप्त होने का अवसर बन रहा है। यदि आप इस महीने में किसी भी कार्य को जिम्मेदारी पूर्वक करते हैं तो आपको अच्छी सफलता मिलेगी। क्योंकि गुरु वृश्चिक राशि में संचरण कर रहा है, ऐसे में इस समय भाग्य का साथ आपको अच्छा मिलेगा। आपको अपने कामकाज के क्षेत्र में अच्छी सफलता प्राप्त होगी। अनावश्यक तनाव आपका दूर होगा। आपको अपने मन को एकाग्रचित करना है और अपने कार्य को स्वयं करने का प्रयास करना है। यात्रा का योग है। दाम्पत्य जीवन को लेकर स्थितियां अनुकूल रहेंगी। यदि आप बाहर की यात्रा करना चाहते हैं तो आपको सफलता प्राप्त हो सकती है। ये यात्रा आप व्यावसायिक दृष्टि से भी करना चाहते हैं तो भी सफल रहेगी। जीवन साथी के साथ संबंध आपके मधुर बने रहेंगे, स्थितियां बेहतर रहेंगी। शत्रुओं पर हावी रहने वाले आप इस महीने रहेंगे और किसी भी कार्य को अपने तरीके से करने में सफल होंगे, लेकिन अनावश्यक किसी तरह के विवाद में ना पड़ें। संतान को लेकर स्थितियां अनुकूल रहेंगी। पढ़ाई लिखाई से संबंधित कोई कोर्स कर रहे हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता मिलेगी। करियर की दृष्टि से यह महीना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। यदि आप नौकरी करते हैं तो पद पोजीशन प्राप्त होने की संभावना है। यदि आप राजनीतिज्ञ हैं, राजनीति से जुड़े हैं तो राजनीतिक लाभ प्राप्ति के लिए मेहनत करनी पड़ेगी, जिससे आपकी मानसिक परेशानियां बढ़ सकती हैं। माता पिता से संबंध अच्छे रहेंगे। माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। घर परिवार में अनावश्यक विवाद उत्पन्न हो सकता है, तो स्थिति को देखते हुए किसी भी कार्य को करना आपके लिए बेहतर होगा। चलाचल संपत्ति का योग भी आपके लिए बना हुआ है, लेकिन प्रॉपर्टी से संबंधित विवादों से आपको दूर रहना है, वरना परेशानियां बढ़ सकती हैं। स्वयं से निर्णय लिए गए किसी भी कार्य को निर्णय लिए गए किसी भी कार्य को कार्य कर, पूरा करने का प्रयत्न करें। अपने आप पर भरोसा रखें और परिवार वालों को साथ लेकर चलें, जिससे हर तरह की समस्याएं दूर हो सकें, अच्छा लाभ प्राप्त कर सकें। इस महीने की तीन तारीख, चार तारीख, बारह तारीख, तेरह तारीख, इक्कीस और बाईस तारीख आपके लिए तनावपूर्ण स्थितियां ला सकती हैं। तो इन दिनों में आपकी मानसिक परेशानी बढ़ सकती है, इसलिए किसी भी महत्वपूर्ण कार्य को इन दिनों में आप ना करें। अब जानते हैं आपके लिए उपाय के बारे में। तो गुरुवार का व्रत और पूजन करें, या फिर गुरुवार के दिन पीली चीज़ों का दान करें, या फिर आप गाय को गुड़ और चने की दाल खिला सकते हैं, जिससे आपको अच्छे लाभ की प्राप्ति हो सके। साथ ही चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।